ॐ ॐ मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवं। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म मया। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ॐ शांति। अगला अध्याय पाँच, श्लोक नंबर चौदह। न कर्तृत्वं न कर्माणि लोकस्य सृजति प्रभु, न कर्म फल संयोगम स्वभावस्तु प्रवर्तते। भगवान कहते हैं, और परमेश्वर मनुष्यों के न तो कर्तापन की और न कर्मों की और न कर्म फल की ही रचना करते हैं, किंतु स्वभाव ही स्वभाव में बरत रहा है। परमात्मा भगवान मनुष्यों के न तो कर्तापन की, न कर्मों की और न कर्म फल की ही, कर्म फल के संयोग की ही रचना करते हैं। अब देखो, एक तरफ तो हम कहते हैं सारी सृष्टि परमात्मा की बनाई हुई है, कहते हैं सारी सृष्टि परमात्मा की बनाई हुई है, लेकिन भगवान यहाँ कह रहे हैं कि नहीं, परमात्मा करता नहीं है, परमात्मा परमात्मा करता भी नहीं है और न कर्म न कर्म है और न कर्म फल का संयोग है वो है, न करता है न कर्म है न कर्म फल है। यानी ये जो हो रहे हैं कर्ता, कर्म और कर्म फल, परमात्मा कहते हैं इसमें मेरा कोई योगदान नहीं है, ये मैं नहीं कर रहा। अब वो प्राय सभी धर्म, संत, शास्त्र इस बात को को कहते हैं कि ये सारी सृष्टि परमात्मा से बनी है। परमात्मा क्रिएटर है। अब दो शब्द हैं ये, कर्ता और सृष्टा, क्रिएटर और डूअर। यहाँ जब भगवान कहते हैं कर्ता से अर्थ है डूअर। परमात्मा सृजन करता है, सृष्टि करता है, लेकिन परमात्मा डूअर नहीं है। करते हुए भी अकर्ता है, इसलिए डूअरशिप नहीं है, कर्तृत्व का अभिमान नहीं है। और भगवान करता भी कैसे है? कि ऐसा नहीं कि परमात्मा कर्ता और क्रिया कर्म तीन अलग अलग हों। प्राय आप देखें कि हम जब कुछ करते हैं तो तीनों अलग होते हैं। कर्ता अलग होता, क्रिया अलग होती और जो किया जा रहा वो अलग होता। डूअर, डूइंग और जो कुछ किया गया डन, कर्म। अब जैसे एक कोई कुम्हार घड़ा बनाता है तो कुम्हार अलग है और घड़ा अलग है। कोई मूर्तिकार ने मूर्ति बनाई तो मूर्ति अलग है, मूर्तिकार अलग है। अब मूर्तिकार मर भी जाए तो मूर्ति तो है। मूर्तिकार जिसने मूर्ति बनाई है उसकी मौत भी हो जाए लेकिन मूर्ति रहेगी, उसकी बनाई हुई मूर्ति रहेगी। कोई पेंटर है, इसने पेंटिंग की है, पेंटर मर भी जाए उसकी बनाई हुई पेंटिंग रहेगी। कि दोनों अलग अलग हैं, लेकिन यहाँ परमात्मा अलग अलग नहीं है। जो करता है, जिसने परमात्मा ने जो सृष्टि की है और कोई अलग वस्तु से नहीं की है। वहाँ तो पेंटर को, मूर्तिकार को पत्थर चाहिए, छैनी चाहिए मूर्ति बनाने के लिए। पेंटर को भी रंग चाहिए, बुरुश चाहिए पेंटिंग के लिए। कुम्हार को भी मिट्टी चाहिए घड़ा बनाने के लिए। लेकिन यहाँ ये नहीं है। जो उपादान कारण भी है, मटेरियल कॉज भी है, भगवान कहते हैं वो भी भगवान ही है।
तो इसकी तुलना की, उपमा दी कैसे परमात्मा सृष्टा है, परमात्मा ही सृष्टा है, परमात्मा ही सृष्टि है और परमात्मा ही सर्जक है, सर्जन है। ऐसे उदाहरण दिया कि जैसे एक समझो एक नृत्य करने वाला, नृत्यकार, एक डांसर, नृत्य करने वाला। अब नृत्य करने वाला और नृत्य दो नहीं है। जो नृत्य है वही नृत्यकार है। जब नृत्यकार रुक जाता तो नृत्य रुक जाता, और नृत्यकार मरा तो नृत्य मरा। उसका नृत्य, नाचना, नाचने की क्रिया, नाचने का कर्म तीन अलग अलग नहीं है। नृत्यकार ही नृत्य बना और नृत्यकार ही नर्त, नर्तक ही नृत्य बना और नर्तक ही क्रिया बना। नृत्यकार मरा तो नर्तक मरा, नृ नृत्यकार मरा, नर्तक मरा तो नृत्य भी मर गया। ये नहीं कि नृत्य नर्तक तो मर गया लेकिन नृत्य बना रहा। जैसे मूर्तिकार मर गया, मूर्ति बनी रही, कुम्हार मर गया, घड़ा बना रहा, पेंटर मर गया, पेंटिंग बनी रही। ऐसे ही यहाँ नहीं है कि नर्तक मर जाए और नृत्य बना रहे, नर्तक के साथ नृत्य, तो तीनों एक ही हो गए। ऐसे ही परमात्मा और परमात्मा की सृष्टि दो अलग अलग नहीं है। परमात्मा से सृष्टि है और सृष्टि में परमात्मा है। सृष्टि से भिन्न परमात्मा नहीं है और परमात्मा से भिन्न सृष्टि नहीं है। परमात्मा बिना सृष्टि के हो सकता है, लेकिन सृष्टि बिना परमात्मा के नहीं हो सकती है। ऐसे ही जैसे मानो सागर और लहर, लहर बनी तो सागर में, लहर है तो सागर में, और सागर लहर मिटी तो सागर में, विलय हुई तो सागर में। लेकिन सागर बिना लहर के हो सकता है, सागर बिना लहर के हो सकता है, लेकिन लहर बिना सागर के नहीं हो सकती है। लहर बिना सागर के नहीं हो सकती है। इसलिए सागर और लहर दो दो चीजें अलग अलग नहीं है, उनके बीच में कोई दूरी नहीं है। और जब सागर में लहरें उठ रही हैं, सागर में लहर बनी, सागर में लहर है, और सागर में लहर का विलय हुआ, लेकिन सागर को ये अहंकार नहीं है कि मैंने लहर पैदा की, डुअरशिप नहीं है।
कर्तृत्व का अभिमान नहीं है। सागर को यह अभिमान नहीं कि मैंने लहर पैदा की और अब मैं लहर को चला रहा हूँ और अब लहर का विलय हो गया हमसे, क्योंकि सागर को कर्तृत्व का अभिमान नहीं है, कर्ता नहीं है। ऐसे ही परमात्मा में कर्तृत्व का अभिमान नहीं है कि मैंने किया। कल मैं कह रहा, जब सूर्य निकला तो सूर्य की उपस्थिति में फूल खिलने लगे, जीवन में जागृति आ गई, सारी सोई हुई सृष्टि जाग गई, गतिशील हो गई। लेकिन सूर्य को यह अभिमान नहीं कि मैंने किया, मैंने जीवन दिया, डुअरशिप नहीं है, उसकी उपस्थिति मात्र से। इसी को वैज्ञानिक आज कहते हैं कैटालिटिक एजेंट, कि ये कैटालिटिक, कैटालिटिक एजेंट की तरह है, उसकी उपस्थिति मात्र, बस उसने कुछ किया नहीं है, कोई श्रम नहीं है, कुछ किया, उसकी उपस्थिति मात्र। कहते हैं वैज्ञानिक, कहते हैं जैसे हाइड पानी को तोड़ो तो पानी में दो ही चीजें निकलती हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, दो गैसें हैं, हाइड्रोजन ऑक्सीजन। लेकिन अगर दोनों को मिला भी दो, हाइड्रोजन ऑक्सीजन दोनों को मिला दो, तब भी पानी नहीं बनता, तब भी पानी नहीं बनेगा। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पास होते हुए भी पानी कब तक नहीं बनेगा, जब तक उनके बीच में विद्युत ऊर्जा ना गुजारी जाए, ना निकाली जाए। जब उनके बीच से विद्युत ऊर्जा निकलती है, बिजली कौंधती है, तो वो दोनों हाइड्रोजन ऑक्सीजन पानी में बदल जाते हैं। अब वो हाइड बिजली का कौंधना, बिजली का होना, इलेक्ट्रिसिटी का, उसने कुछ क्रिया नहीं की, उसकी उपस्थिति मात्र से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पानी में बदल गए, उपस्थिति मात्र से। अभी पश्चिम में मनोवैज्ञानिकों ने, पश्चिम में के वैज्ञानिकों ने इस बात पर बहुत खोजें की कि एक माँ संतान को जन्म देती है, स्तनपान कराती है, लेकिन उन्होंने माँ से बच्चे को अलग किया, माँ से बच्चे को अलग किया और जो जो माँ से मिलता था, माँ से बच्चे को दूध मिलता था तो बच्चे को दूध दिया, सुरक्षा दी, सब कुछ। लेकिन अगर बच्चे को माँ से अलग करके पाला पोसा तो उन बच्चों की ग्रोथ नहीं हुई, विकास नहीं हुआ, या मौतें ज़्यादा हुई, ज़्यादा मौतें हुई, या उनका मानसिक बौद्धिक विकास रुक गया।
क्योंकि माँ की उपस्थिति कुछ देती थी, माँ का ममत्व कुछ और था, माँ के दूध में जो जो था वो सब कुछ उसमें दिया उनको, जो कुछ उसमें कार्बोहाइड्रेट था, जो कुछ भी पौष्टिक तत्व थे, केमिकल थे, विटामिन थे, मिनरल्स थे, वो सब कुछ दिया बच्चे को, लेकिन फिर भी बच्चे का ग्रोथ नहीं हुआ, विकास नहीं हुआ, क्योंकि माँ का जो सानिध्य है, माँ की जो ममता है, माँ का पास होना। आज यूरोप में, अमेरिका में खास तौर से जितने बच्चे परिवार से कटते जा रहे कि आज तो माता ही बच्चों को दूध नहीं पिलाती है, कि जब बाहर के बोतल के दूध से काम चल जाता तो माताएँ क्यों दूध पिलाए, तो माताएँ दूध नहीं पिलाती। और उन बच्चों का देखो मानसिक विकास रुका है, उनका आध्यात्मिक विकास रुका है। और जिस तरीके से आज परिवार वहां टूट रहे हैं, इसलिए वहां पे विक्षिप्तता आ रही है, पागलपन आ रहा है, तमाम तरह के मानसिक रोग खड़े हो रहे। तो माँ कहीं बच्चे, माँ बच्चे को माँ स्तनपान नहीं कराती थी, माँ की ममता भी, माँ की ममता दूध बन के बच्चे के जीवन में जाती थी। वो खाली शारीरिक पोष, पोषण नहीं था, वो बौद्धिक, मानसिक, आत्मिक पोषण भी था, आध्यात्मिक पोषण भी था, आत्मिक पोषण भी था, मानसिक पोषण भी था। भौतिक पोषण तो आप बाहर से उपलब्ध करा दोगे, लेकिन माँ का जो सानिध्य, माँ का जो प्यार, माँ की जो ममता, माँ की जो करुणा, उसे कैसे तुम दे पाओगे बाहर से? तो भगवान इस सृष्टि को बनाया, परमात्मा ने सृष्टि को ऐसे ही बनाया जैसे सागर में लहर बन रही, लेकिन परमात्मा करता नहीं है। भगवान कहते मैं करता नहीं, कर्तृत्व का अभिमान भी नहीं है, उसकी उपस्थिति मात्र से। कल एक श्लोक में आया था कि भगवान कहते हैं भूख लगना, सोना, जागना, चलना फिरना, आंख बंद करना, आंख खोलना, ये सारा का सारा भगवान कहते हैं मैं नहीं कर रहा, ये अपने इंद्रियां इंद्रियों में बरत रही हैं। अब बात ठीक है कि भगवान कहते हैं मैं नहीं कर रहा, लेकिन भगवान की प्रेजेंस से हो रहा, उनकी उपस्थिति से हो रहा। शरीर वही है, अगर इस शरीर से प्राण निकल जाते, सोचो चेतना निकल जाती है, शरीर मुर्दा हो जाता, मौत आ जाती, तो पेट वही है, लेकिन पेट फिर कहीं भूख लगती है, जी, जवान वही है क्या बोलता है? आँख वही है क्या देखती है? कान वही है क्या सुनते हैं? पैर वही है क्या वो चल फिर सकते हैं? अपनी अंतिम यात्रा भी दूसरों के कंधों हो रही है। क्या हुआ? शरीर के सब अंग वैसे की ही वैसे शरीर में हैं। ये था स्थान, लेकिन मात्र उनसे चेतना निकल गई। इसलिए शरीर को जलाया जा रहा तो उसे जलने का भी कोई पीड़ा नहीं है। जलने का कोई पीड़ा नहीं कि वो शरीर जल रहा है, क्योंकि चेतना नहीं है। तो चेतना की उपस्थिति से होता है तो भगवान जो है सृष्टि का रचयिता है, सृष्टि करता है, क्रिएटर है, लेकिन डूअर नहीं है। सर्जक है, सृष्टि करता है, लेकिन परमात्मा करता नहीं है। कर्तृत्व का अभिमान नहीं है। इसलिए भगवान कहते हैं कि मैं कुछ करता नहीं हूँ। भगवान कहते हैं जो मनुष्यों में कर्तापन का अभिमान, कर्तापन, हमारे आपके अंदर जो कर्तापन है कि मैं कर रहा, ये हमने शरीर, मन, इंद्रियाओं से जो कुछ हुआ, शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं से जो कुछ हुआ, उसके साथ हमने अपने तादात्म्य को बनाया। शरीर से हुआ, मन से हुआ, इंद्रियाओं से हुआ, बुद्धि से हुआ, उसके साथ अपना तादाद हमने बनाया। और जब हमने तादाद बनाया तो हम करता हो गए, हम करता हो गए कि हम कर रहे, अपना अहम पैदा हुआ, कर्तृत्व का अभिमान आया कि मैंने किया। इसलिए आप देखो कि अगर व्यक्ति से कोई अच्छा या बुरा काम होता है, कोई भी कर्म अच्छा या बुरा होता तो उसे सम्मानित भी किया जाता है और उसे अपमानित भी किया जाता है, उसे दंडित भी किया जाता है, पुरस्कृत भी किया जाता है तो दंडित भी किया जाता है अच्छे और बुरे कर्मों के अनुसार। उसको कर्ता मानते कि ये कर्ता इसने किया है, डुअरशिप है। तो भगवान कहते हैं मैं कर्ता नहीं हूं, क्योंकि कर्म का निर्णय व्यक्ति खुद कर रहा है और कर्ता कर्म करता भी नहीं हूं और कर्म भी नहीं हूं और कर्म फल का संयोग भी नहीं। अब कर्म भी नहीं, अगर परमात्मा से ही कर्म हुए होते तो कहने की जरूरत नहीं थी कि ये करो ये ना करो, विधि निषेध ना होते। जो आज शास्त्रों में, वेदों में, सब जगह जो विधि निषेध है कि ये करना है ये नहीं करना, ये पुण्य है ये पाप है, ये शुभ है ये अशुभ है, ये धर्म है ये अधर्म है, अब ये बताने पड़ रहे क्यों? क्योंकि आदमी में चॉइस है, निर्णय करने की सब शक्ति है, क्षमता है, निर्णय करने का अधिकार है। एक गाय को नहीं कहा जाता कि ये करो ये ना करो, ये खाओ ये ना खाओ। किसी भी पशु पक्षी प्राणी को नहीं कहना पड़ता कि ये करो ये ना करो, ये विधि या निषेध, ये शुभ या अशुभ, ये पाप या पुण्य, उनको नहीं कहना पड़ता। उनके लिए कोई चॉइस नहीं है, उनका कोई निर्णय नहीं है। मनुष्य की चॉइस है, मनुष्य में निर्णय है, अच्छा भी कर सकता, बुरा भी कर सकता, पाप भी कर सकता, पुण्य भी कर सकता, धर्म भी कर सकता, अधर्म भी कर सकता, किसी की रक्षा भी कर सकता तो किसी की हत्या भी कर सकता। तो चूक मनुष्य के अंदर निर्णय करने की शक्ति है, चॉइस है, इसलिए भगवान कहते हैं जो कर्म भी हुए, कर्ता भी वही है तो कर, कर्म भी वही है, कर्म भी का निर्णय वही, भगवान नहीं कर रहे। और फिर कर्म फल भी भगवान कहते हैं। देखो यहाँ रोशनी है, प्रकाश, दिया जल रहा है, प्रकाश में आप अच्छा कर्म करो या बुरा कर्म करो, किसी की सेवा करो या किसी की हत्या करो, कोई पाप करो या पुण्य करो, तो दोषी कौन होता है? करने वाला दोषी होता है या प्रकाश को दोषी ठहराते हैं कि प्रकाश ना होता तो अपराध ना होता, बुराई ना होती। न पुरुष, न प्रकाश को रोशनी के बिना अच्छा भी ना होता, रोशनी के बिना बुरा भी नहीं होता। कोई अच्छा साहित्य हम पढ़ रहे हैं तो रोशनी चाहिए, कोई बुरा साहित्य पढ़ रहे हैं तो रोशनी चाहिए। लेकिन ये निर्णय किसका, अच्छा या बुरा, ये निर्णय व्यक्ति का है, रोशनी का निर्णय नहीं। रोशनी तो प्रकाश दिया कि शुभ करो या अशुभ करो, ये निर्णय तुम्हारा है। ऐसे ही परमात्मा हमारे अंदर जो है वो चेतन रूप में, आत्मा रूप में, वो करता भी नहीं है और कर्म भी नहीं है। और जब जो करता नहीं है तो और कर्म फल क्यों आएंगे? कर्म फल उसी को आते हैं जो करता है, जो करता है उसी को कर्म फल भी तो आएंगे। करता कोई और हो तो कर्म फल किसी और के पास जाएंगे। जो करता है वही कर्म फल भी है। कर्म फल जो अच्छा किया है तो उसी को पुरस्कार मिलेगा, और बुरा किया है तो उसी को दंडित भी किया जाएगा। पाप किया है तो दंड भी मिलेगा, पुण्य किया है तो पुरस्कार भी मिलेगा, क्योंकि करता वो है और कर्म कर्म उससे हुए हैं तो कर्म का फल जो है वो भी उसी व्यक्ति को जाएगा।
एक बार कहते हैं, एक माली ने एक गाय की हत्या कर दी और जब माली ने गाय की हत्या कर दी तो कहते उस माली के पास पाप आया और पाप आया कि तुम गाय की हत्या का पाप तुम्हें लगेगा, गो हत्या का तुम्हें पाप लगेगा। जब पाप माली के पास आया तो माली जरा पंडित था, शास्त्र पढ़े हुए थे। जब वो माली पंडित था, शास्त्र पढ़े हुए थे, तो शास्त्र में उसने पढ़ा था कि हाथों के देवता तो इंद्र हैं, हाथों के देवता इंद्र हैं और ये गौ हत्या का काम हाथों से हुआ है तो पाप इंद्र को लगेगा। इन गो हत्या का काम इन हाथों से हुआ है और हाथों के देवता इंद्र हैं तो पाप तो इंद्र को लगेगा। अब बड़ा उसके शास्त्र ज्ञान था। जब पाप उसके पास आए, उसने ये शास्त्र ज्ञान बताया तो पाप भी असमंजस में पड़ गए कि बात तो ठीक है इसकी। तो पाप इंद्र के पास गए और जब पाप इंद्र के पास गए तो मैं गो हत्या का पाप लगेगा। तो इंद्र ने पूछा कैसे? तो कहा उस व्यक्ति ने पाप किया है, गो हत्या की है और हाथों के देवता इंद्र हैं, शास्त्रों के अनुसार हाथों के देवता, क्रिया के देवता इंद्र हैं, इसलिए पाप आपको लगेगा। तो इंद्र ने कहा मैं पाप लेने को तैयार हूं, मैं पाप स्वीकार करेंगे, लेकिन थोड़ा देखो वो हाथों से जो कुछ करता है वो सब इंद्र को अर्पण करता है या अशुभ अशुभ, बुराई बुराई, पाप पाप। इंद्र एक सामान्य मनुष्य का रूप बना के उस माली के बगीचे में आते, माली के बगीचे की सराहना करने लगे, देखो कितने सुंदर फूल खिले हुए हैं। माली से पूछा ये सुंदर, इतने सुंदर फूल खिल रहे हैं, ये किसने लगाए, किसके लगाए हुए? माली कहता ये मैंने लगाए हुए, मेरे लगाए हुए। और इधर उधर घुमाता है, ये सुंदर वृक्ष, इसमें इतने अच्छे फल लगे हुए, ये किसके लगाए? माली अभिमान के साथ कहता मैंने लगाए, मैंने लगाए। चारों तरफ दिखाता जाता है ये सुंदर फूल, ये सुंदर फल, ये सुंदर लताएं पौड़ी हुई हैं, ये किसने लगाई? माली कहता मैंने लगाए। ये सुंदर सा पूरे बगीचों को इतने सुंदर ढंग से सजाया गया हुआ है, एक ये सजावट किसने की है? माली कहता मैंने की है, मैंने की है। जो कुछ कहे वो तो अच्छा अच्छा है, मैंने किया। इंद्र उसको घुमाते घुमाते उस जगह ले गए जहां पे गाय मरी पड़ी थी। तो इंद्र ने पूछा ये गाय किसने मारी है? जब उससे पूछे गाय किसने मारी है, तो उसने कहा ये गाय तो इंद्र ने मारी है, कि हाथों के देवता इंद्र है। अब अच्छा अच्छा किया वो तो मैंने किया है, और जो बुरा हुआ है वो भगवान ने किया। भगवान कहते ऐसी चालाकी नहीं चलेगी, ये होशियारी अहंकार की कि अच्छा मैंने बुरा भगवान ने।
ऐसी आज प्राय लोगों को देखो, आज के जो तथाकथित धार्मिक हैं, अच्छा अच्छा तो हमने किया है, अगर कुछ बुरा हो गया तो भगवान से, ये बुराई ऐसा भगवान ने कर दिया। धन कमाया तो हमने, कुर्सियों पर पहुंचे तो हम, हार हो गई तो भगवान की ऐसी ही मर्जी थी, किसी की मौत हो गई तो परमात्मा की ऐसी ही रजा थी, कुछ बुरा हुआ तो परमात्मा ने, अच्छा हुआ तो मैंने। ऐसा नहीं, ये तो पूरा का पूरा परमात्मा को सौंप दो या या पूरा का पूरा अपने ऊपर ले लो। अगर तुम करता हो तो कर्म फल भी तुम्हें लेना पड़ेंगे, अगर तुम करता हो तो कर्म फल, अब जो भी कर्म फल तुमने जैसा कर्म किया वैसा कर्म फल आएगा। अच्छा किया तो अच्छा आएगा, बुरा किया तो बुरा आएगा। आम बोया तो आम आएगा, नीम बोया तो नीम आएगा, कीकर बोला बमूल बोया तो बमूल के कांटे आएंगे। जो हमने किया अच्छा या बुरा वैसा ही अच्छा बुरा आएगा। और भगवान कहते हैं मैं इन, इन इनकी का सहयोग नहीं करता, मैं इनकी रचना नहीं करता, मैं इनके सहयोग की रचना नहीं करते, ये स्वभाव ही बढ़ रहा है। और ये व्यक्ति आदमी का अहंकार और आदमी का स्वभाव, ये व्यक्ति का अहंकार वस्तुओं के साथ, व्यक्तियों के साथ, शरीर के साथ, मन के साथ, इंद्रियों के साथ व्यक्ति का तादाद कि मैं शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियां, ये मैं, और व्यक्ति और वस्तुओं के साथ भी तादाद ये मेरे, मैं और मेरे का जो तादात्म्य है, मैं और मेरे का ये संसार है, यही सारे कर्तापन का कारण है, कर्मों का कारण है और कर्म फल का कारण है। और भगवान कहते वो उसके स्वभाव बन जाते, आदतें बन जाती। ऊपर से बड़ी बड़ी बातें होने के बाद भी व्यक्ति का स्वभाव में वही बातें आती हैं जो अभी तक उसने किया। खूब कहेगा करता नहीं, लेकिन फिर ऐसी परिस्थिति में करता भी बन जाता और कर्म फल की मांग भी करता है। आगे के श्लोक में भगवान कहते हैं, ना दत्ते कस्यचित् पापम न चैव चैव सुकृतम विभु अज्ञान आवृतम ज्ञानम तेन मुह्यन्ति जंतवा। भगवान कहते हैं सर्वव्यापी परमेश्वर न किसी के पाप कर्म को और न किसी के अशुभ कर्म को, शुभ कर्म को, न किसी के पाप कर्म को, न किसी के शुभ कर्म को ही ग्रहण करता है, किंतु अज्ञान के द्वारा ज्ञान ढका हुआ है, उसी से सब अज्ञानी मनुष्य मोहित होकर ये कर रहे। भगवान कहते हैं न तो मैं किसी का पाप करता, न पुण्य करता, न शुभ करता, न अशुभ करता।
न पाप कर्म को, न अशुभ कर्म को ग्रहण करता हूँ। अज्ञान के द्वारा ज्ञान ढका हुआ है, अज्ञान से ज्ञान ढका हुआ है। अब अज्ञान क्या है? आत्मस्वरूप का विस्मरण, आत्मस्वरूप का अज्ञान। शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ तादाद, मैं कौन हूं? अब खुद की पहचान क्या है? मैं खुद क्या हूं? मैं ये शरीर हूं, मैं मन, बुद्धि, इंद्रियाएं हैं। तो शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ तादाद, तो अपनी चेतना से दूर, मैं आत्मा नहीं, मैं चेतना नहीं। संसार की व्यक्ति वस्तुएं के साथ तादाद, शरीर के साथ तादाद, और अब ये मैं हूं तो वही इनसे जो संबंधित हैं वो मेरे, जो शरीर से संबंधित हैं, मन बुद्धि से संबंधित हैं, वो मेरे हो गए। इस परि शरीर का कोई से किसी का संबंध है, कोई शरीर का पिता है, कोई शरीर का पुत्र है, कोई शरीर की पत्नी है, कोई शरीर की माँ है, वो मेरे मेरे हो गए शरीर के संबंध। किसी के साथ हमारे मन के भाव, भावनात्मक संबंध होते हैं, वो मेरे हो जाते हैं। किसी के साथ हमारे वैचारिक संबंध होते हैं, हमारे विचार के अनुसार होते हैं, हमारी वैचारिक मेल मिलाप होता है, वो मेरे हो जाते हैं। तो मैं और मेरे का ये संसार कब खड़ा होता है? जब व्यक्ति असल जो मैं है, आत्मा, चेतना, उससे हट जाती है, अंतर से हटके संसार के वस्तुओं के साथ जुड़ जाती है। और ये भगवान कहते हैं दोनों एक साथ नहीं होंगे, या तो ये या वो, दो में से एक ही होगा। अगर मैं है तो तू नहीं है, और तू है तो मैं नहीं है। अगर जो मैं है संसार की व्यक्ति वस्तुओं के साथ, शरीर के साथ, मन बुद्धि इंद्रियों के साथ तादाद में है, तो फिर आत्मा के साथ से हट गया, तो आत्मा से दूर हट गया। और आत्मा से जुड़ा है, आत्मा को मैं माना है कि मैं ये आत्मा रूप में हूं, तो शरीर मन बुद्धि इंद्रियाओं से उसका संबंध टूट गया, तो फिर ये ये मैं नहीं रहा। इसलिए कबीर का वो वाणी में कहते हैं ना कि जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु है मैं नहीं। जब गुरु था तब तब मैं नहीं, जब मैं था तब गुरु नहीं, अब गुरु है मैं नहीं। प्रेम गली अति सांकरी, जा मैं दो न समय। कबीर कहते जब मैं था तो मुझे गुरु ना मिला, अब गुरु मिला तो मैं ना रहा।
दोनों कैसे रह सकते एक साथ? अंधेरा और प्रकाश एक साथ कैसे रह सकते हैं? ज्ञान और अज्ञान एक साथ कैसे रह सकते हैं? जागृति और स्वप्न दोनों एक साथ कैसे है? जागृति हो तो स्वप्न मिटाओ, स्वप्न है तो जागृति नहीं आई अभी। स्वप्न को ही में ही हमने सच माना है तो इसका अर्थ अभी जागे नहीं है। और जाग गए हैं तो स्वप्न टूट गया। जब तक ये शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ हमारा तादात्म्य है, तब तक ये अज्ञान है। और जिस दिन ये ज्ञान का दिया जला तो अज्ञान का अंधेरा गया। आँख खुली तो स्वप्न टूटा। ये मैं मेरे का स्वप्न टूटा अगर आँख खुली। तो भगवान कहते हैं, अज्ञान के द्वारा ज्ञान ढका हुआ है। अज्ञान के द्वारा ज्ञान ढका हुआ है, इसलिए व्यक्ति फिर पाप और पुण्य। भाई हम अगर सोए हुए हैं, स्वप्न में हैं तो स्वप्न में तो हम कैसा भी स्वप्न देखें। राम का स्वप्न देखें, रावण का स्वप्न देखें, शुभ करने का स्वप्न देखें, अशुभ करने का स्वप्न देखें, कोई पाप कर्म करें स्वप्न में या कोई पुण्य का कर्म करें स्वप्न में, दोनों ही तो स्वप्न है। जब जाग गए तो पुण्य भी झूठा और पाप भी झूठा, राम बनना भी झूठा, रावण बनना भी झूठा, धर्म किया वो भी झूठा और अधर्म किया वो भी झूठा, जाग गए। अब जब तक नहीं जागे हैं तब तक ही वो पाप और पुण्य रहेंगे, शुभ अशुभ रहेंगे। जागना ही मूर्छा है। जो जागे हैं नहीं, नहीं है अभी, स्वप्न में है, मूर्छा में है, तो स्वप्न में है, स्वप्न के साथ जुड़े। और अगर जाग गए तो सब झूठा है। ज्ञान में उतरे, आत्मचेतना से जुड़े, तो ना अब कोई पाप रहा ना कोई पुण्य रहा। ज्ञान से विमुख है, अज्ञान में है, आत्मचेतना से दूर है, तो शरीर के साथ तादाद में है, मन बुद्धि के साथ तादाद में है, तो पाप और पुण्य हो रहे हैं उनसे। एक ज्ञानी के लिए ना कोई पाप है ना कोई पुण्य है। एक ज्ञानी के लिए ना कोई पाप होता, इसलिए भगवान पिछले श्लोक में यह बात कहा, एक ज्ञानी के लिए पाप पुण्य कुछ नहीं रहा, उसे भगवान ने पूरी आजादी दे दी, जो चाहो सो करो, जो भी करोगे वो पुण्य होगा। भगवान कहते तुम जो भी करोगे वो पुण्य होगा, पाप होगा ही नहीं। क्यों? क्या ज्ञानी से पाप नहीं हो सकता? और पाप करने की ऐसी आजादी है ज्ञानी को?
भगवान कहते हैं जो पाप का कारण है, वो पाप का कारण क्या है? पाप का कारण है शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं के साथ तादात्म्य। शरीर से कोई मेरा है और कोई मेरे नहीं है। शरीर का कोई मित्र है, शरीर का कोई शत्रु है। शरीर से कोई अपने हैं, शरीर के कोई पराये हैं। तो जो अपने और पराये का जब तक ये भेद है तो पाप और पुण्य रहेगा। जब तक ये अपने और पराये का भेद है, और अपने और पराये का भेद कब तक रहेगा? जब तक ये शरीर है, शरीर के साथ तादाद में। अगर चेतना के साथ ता, तादात्म्य हो जाए कि मैं चेतना हूं, तो चेतना और अपनी और पराई दो नहीं है। अपने में भी वही चेतना और पराये में भी वही चेतना है। जब तक मैंने अपने को लहर माना तब तक लहरें तो अनेक हैं, शत्रुता और मित्रता आएगी, अपने और पराये भी होंगे, पाप और पुण्य भी, संघर्ष भी होगा, लेकिन सभी लहरें एक सागर, हम लहर नहीं सागर है। अगर ये बोध आया संबोधि जगी कि मैं लहर नहीं सागर हूं, तो फिर हर लहर में मैं ही तो हूं, फिर कौन अपनी और कौन पराई, फिर किसके साथ शुभ किसके साथ अशुभ। अशुभ होगा ही नहीं, पाप होगा ही नहीं। पाप के लिए भी पाप के लिए कारण चाहिए, पाप का बीज चाहिए, तभी तो वृक्ष होगा। बीज के बिना वृक्ष कैसे? पाप का जो बीज है वो है द्वैत में, अपने और पराये में, परमात्मा से भिन्न मैं, मैं हूं, मैं लहर हूं। जब तक अपने को लहर माना, सीमित माना, विराट के साथ ना जुड़े, असीम के साथ नहीं जुड़े, परमात्मा के साथ नहीं जुड़े, अपने और पराये में सृष्टि को हमने बांटा, प्रिय और अप्रिय में बांटा, शत्रु और मित्र में बांटा, तो पाप पूर्ण होंगे। लेकिन जिस समय ये तादाद शरीर से हटके आत्मा के साथ जुड़ता कि मैं ये आत्मा हूं, मैं चेतन हूं, तो फिर कोई पाप नहीं। इसलिए भगवान कहते हैं कि अज्ञान से, अज्ञान के द्वारा ज्ञान ढका हुआ है और उसी अज्ञानी से सब मनुष्य, उसी अज्ञान से हम सब मनुष्य मोहित हो रहे हैं और उसी के कारण से ये पाप और पुण्य हो रहे हैं, शुभ और अशुभ हो रहे हैं। ये पाप और पुण्य, शुभ और अशुभ क्यों? अज्ञान के। और उससे व्यक्ति मोहित है, अज्ञान से मोहित है। अब वो मोहित ऐसे ही है कि जैसे हम स्वप्न में थे, रोज स्वप्न से जागते हैं और जागने के बाद हमें रोज अनुभव होता है झूठा था। रोज जागते हैं, जागने के बाद कहते हैं स्वप्न झूठा था, स्वप्न झूठा था।
लेकिन फिर क्या दूसरे दिन स्वप्न नहीं देखते हैं? अगर एक दिन ज्ञान हो गया कि झूठा था, फिर वही स्वप्न देखते हैं, दूसरी तरह के स्वप्न देखते हैं, और फिर सुबह जागते फिर कहते झूठा है। सारा जीवन स्वप्न से में जाते हैं, लेकिन कभी ऐसे नहीं जागे कि स्वप्न में रह के स्वप्न से जाग जाओ कह सके झूठे। जब स्वप्न देखते हैं, भगवान शंकराचार्य लिखते हैं आत्मबोध में कि सुकाले सत्यवत भांति। जब स्वप्न में है तो स्वप्न हमें सत्य लग रहा है, सच लग रहा है, लेकिन जब स्वप्न से जागते हैं तब कहते हैं ये झूठा है। तो जैसे स्वप्न में रह के हम स्वप्न को स्वप्न नहीं कह सके, काल्पनिक नहीं कह सके, झूठ नहीं कह सके, जागने पे कहा। ऐसे ही भगवान कहते जैसे वो स्वप्न था ऐसी जैसे हम जागृत कहते, ये जागृत भी एक स्वप्न है, ये यहाँ भी जागे हुए नहीं है। असल जागना तो जैसे भगवान कहते चौथी अवस्था, तुरीय अवस्था, यहाँ पे भी सोए हुए हैं, यहाँ भी ये मेरे तेरे का स्वप्न चल रहा है, अपने और पराये का स्वप्न चल रहा है, कोई राजा और भिखारी बनने का स्वप्न चल रहा है, पाप और पुण्य के स्वप्न चल रहे। तो यहाँ भी व्यक्ति जागा हुआ नहीं है, एक मूर्छा में है, एक बेहोशी में है, एक सम्मोहन में है, एक सम्मोहन है, एक हिप्नो सेल्फ हिप्नोटाइज जिसे कहते हैं, अपने को आदमी ने सम्मोहित किया हुआ है, या बचपन से जो संस्कार दिए हैं उन संस्कारों से सम्मोहित है। ये मैं, ये मैं, ये मेरा शरीर, ये मेरे, मैं और मेरे का सम्मोहन में पड़ा हुआ है कि ये मैं और ये मेरे, ये मैं और मेरे, एक गहरे सम्मोहन में, गहरी मूर्छा में। तो भगवान कहते हैं क्योंकि अज्ञान के कारण, अज्ञान के कारण ही मनुष्य इस तरीके से मोह में पड़ा हुआ है, उसके अपने सत स्वरूप का बोध नहीं है। मैं सत स्वरूप क्या है इसका बोध नहीं है, इसलिए संघर्ष में पड़ा हुआ है। अपने और पराये का भ्रांति उसमें आ, आ गई है कि ये अपने हैं, ये पराये हैं, ये प्रिय हैं, ये अप्रिय हैं, ये शत्रु है, मित्र हैं, इस तरीके को उसके अंदर अपने और पराये का भेद आ गया। तो जब तक ये अज्ञान रहेगा, भगवान कहते हैं ये अज्ञान रहेगा तब तक अपने और पराये का संघर्ष रहेगा, पाप और पुण्य भी रहेंगे। ये मूर्छा टूटे, ये सम्मोहन टूटे। एक बार कहते नारद जी ने भगवान कृष्ण से कहा कि आपकी माया क्या है? सबई नचावै राम गोसाई बंदे कीट मरगट। ये आपकी माया क्या है जो सभी को दुखी करती है, अशांत करती है, चिंतित भयभीत करती है, रुलाती है सभी को।
भगवान, वैसे माया शब्द का अर्थ है माया, जो नहीं है उसकी प्रतीत। रस्सी में सांप को देख पाना, परमात्मा में पदार्थ को देख पाना, सृष्टि को देख पाना, नाम रूप को देख पाना। तो भगवान ने नारद जी को कहा, एक दिन बताएँगे, संयोग के बाद नारद जी और भगवान एक बार यमुना के किनारे आते, नदी में स्नान किया। भगवान तो बाहर अपने वस्त्र बदलने लगते। नारद जी ने नदी में डुबकी लगाई और एक स्वप्न में खो जाते कि नदी में बाढ़ आई हुई है, नारद जी बहते बहते दूर चले जाते और दूर जाके बहते हुए एक ऐसी जगह निकले जिस गांव के राजा की मौत हो गई थी। जिस गांव के राजा की मौत हो गई थी, नए राजा की खोज करनी थी और खोज करने का उनका तरीका ये था कि हाथी के जो राज का हाथी था, राज का हाथी, राजशाही हाथी, उसकी सूंड में माला देते थे और वो हाथी जिसकी गले में माला डाल दे, अगला राजा वही बन जाता था। नारद जी बाढ़ से निक के पानी से निकल के शहर की तरफ गए और जब शहर में गए तो उस हाथी ने इनके गले में माला डाल दी, तो ये राजा हो गए। और जब राजा हो गए तो राजा की जो कन्या थी उसके साथ इनका विवाह भी हो गया। नारद जी राजा भी हो गए, राजकन्या के विवाह होने से रानी भी घर में हो गई और नारद जी को एक नहीं कहते सात पुत्र हुए, सात पुत्र। सब तरह के सुख, सब तरह की सुविधा, सब तरह की विलासता। और कहते जब रानी की मौत हो गई तो नारद जी रो रहे थे पत्नी के विरह में, पत्नी के मौत पर। तो गांव वाले ने कहा कि हमारे यहाँ का ये नियम है कि अगर रानी की मौत हो तो राजा को भी उसके साथ मरना पड़ेगा। जैसे सती प्रथा होती थी, क्या पुरुष के साथ स्त्री जलती थी, तो कहा हमारे यहाँ ये भी नियम है कि स्त्री के साथ पुरुष को जलना पड़ेगा और आपको भी इसके साथ जलना पड़ेगा, आप अपनी तैयारी कर लो। नारद जी अभी तो पत्नी के लिए रोते थे, अब अपने लिए रोने लगे, मुझे भी मरना पड़ेगा, मुझे तो ये नियम मालूम ही नहीं था, हमें तो ये नियम पहले नहीं बताया, मालूम ही नहीं था। कहा हमारा तो नियम ये है, आपको भी मरना पड़ेगा। नारद जी ने कहा चलो मरने से पहले एक बार स्नान तो कर ले। नदी में फिर डुबकी लगाई, जागृति में आए, होश में आए तो उनका दिल कप रहा था, छाती धड़क रही थी तेजी से, श्वास तेजी से चल रही थी, आंखों में आंसू थे। भगवान कृष्ण सामने खड़े, भगवान कृष्ण ने पूछा नारद जी क्या हो गया, सांस तेज चल रही है, आंखों से आंसू बह रहे हैं, छाती धड़क रही है, क्या हो गया? नारद जी ने कहा कहाँ गए वो सब, कहाँ गई वो रानी, कहाँ गए वो हमारे सात पुत्र, कहाँ गए वो राज, कहाँ गए सब कुछ, था कुछ नहीं। अब सोचो, पाँच दस मिनट के, पंद्रह बीस मिनट के स्वप्न में और पचासों साल के, सैकड़ों साल के स्वप्न देख लेते हैं पाँच दस मिनट में। शादी भी हो जाती, बच्चे भी हो जाते, बीमारी, बुढ़ापा भी आ जाता, मौत भी हो जाती और कुल मिला के स्वप्न कोई भी दस पंद्रह मिनट से ज़्यादा के नहीं चलते। और दस पंद्रह मिनट के स्वप्न में सारा सारा जीवन का व्यवहार हो जाता। भगवान ने नारद जी से कहा, नारद जी, यही यही माया है। कुछ था नहीं, था कुछ नहीं, लेकिन हृदय की धड़कन वास्तविक थी, श्वास तेज थी, आँसू आ रहे थे। और कभी कभी ऐसे व्यक्ति को सोते सोते हार्ट अटैक भी हो सकता। हार्ट अटैक जो वास्तविक है, आंख के आँसू वास्तविक है, हृदय का धड़कन वास्तविक है, शरीर का कंपन वास्तविक है, लेकिन घटना कुछ नहीं है। तो भगवान कहते ये माया से जो मोहित है, जो परमात्मा की माया से जो मोहित है, ऐसे अज्ञानी लोग, मैं करता हूँ पाप और कर्म के शुभ अशुभ कर्म उनसे होते हैं, अज्ञान के द्वारा उनसे ये होते हैं, और पाप और शुभ और अशुभ कर्म के वो कर्ता बन जाते हैं। लेकिन वो शुभ और अशुभ जो कर्म होते हैं उन अज्ञानियों को, क्योंकि उनका अज्ञान, ज्ञान ढका हुआ है अज्ञान के कारण, और उसी अज्ञान के कारण से उनका चित्त मोहित हुआ है। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं, ज्ञानेन तु तद तदज्ञानम, ज्ञानेन तु तदज्ञानम ऐसा नासतिमात्मनः तेषाम आदित्यवत् ज्ञानम प्रकाशयति तत्परः। परंतु जिनका वह अज्ञान, जिनका वह अज्ञान परमात्मा के तत्व द्वारा नष्ट कर दिया गया है, उनका वह ज्ञान सूर्य के सदृश उस सच्चिदानंद घन परमात्मा को प्रकाशित कर देता है। उनका वह ज्ञान सूर्य के सदृश सच्चिदानंद परमात्मा को प्रकाशित कर देता है। भगवान कह रहे हैं, जिनका वह अज्ञान परमात्मा के तत्व ज्ञान द्वारा नष्ट कर हो गया है, नष्ट हो गया। जिनका वह ज्ञान, ज्ञानियों का अज्ञान, ज्ञानियों का अज्ञान कैसे दूर हुआ है? परमात्मा के तत्व ज्ञान द्वारा।
तत्व ज्ञान द्वारा। अब परमात्मा का तत्व ज्ञान यानी आत्मज्ञान और अपनी ही चेतना में ठहरना, जो अपनी ही चेतना के साथ जिनका तादाद बना है, अपनी ही चेतना में ठहरे हुए हैं, तो जो अपनी चेतना में ठहरे हुए हैं, जिनको आत्मज्ञान हुआ है, तत्व ज्ञान हुआ है, आत्मज्ञान हुआ है, ऐसे व्यक्ति उनका अज्ञान खत्म हो जाता है। और अज्ञान कैसे? वो तो ऐसे दिया जलाया तो अंधेरा गया। पूछो कैसे अंधेरा कैसे गया? अंधेरा गया, दिया जलाया अंधेरा गया। अंधेरे की कोई सत्ता नहीं थी, अंधेरा था प्रकाश का अभाव, दिया जलाया और अंधेरा गया। तो जैसे अंधेरा चला जाता है सूर्य के आने पर, सूर्य के आने पर जैसे अंधेरा चला जाता है, ऐसे ही ज्ञान से अज्ञान चला जाता है। ज्ञान से अज्ञान ऐसे ही चला जाता है जैसे सूर्य के आने पर अंधेरा चला जाता है। सूर्य के आने पर अंधेरा तो चला जाता, तो अंधेरे की कोई सत्ता नहीं थी, अंधेरा था प्रकाश का अभाव। और अंधेरे को कुछ कर नहीं सकते, अगर कुछ किया जा सकता, अंधेरे को आप ला नहीं सकते हो, अंधेरे को हटा नहीं सकते हो, न तो अंधेरे को हटाया जा सकता है, न अंधेरे को लाया जा सकता है, क्योंकि अंधेरे की कोई सत्ता नहीं है, अंधेरे का कोई अस्तित्व नहीं है। लाया जाएगा तो प्रकाश और हटाया जाएगा तो प्रकाश। प्रकाश का होना अंधेरे का अभाव है और प्रकाश का ना होना अंधेरे का होना है। प्रकाश का ना होना अंधेरे का होना है और प्रकाश का होना अंधेरे का अभाव हो गया। तो अंधेरे के साथ कुछ नहीं किया जा सकता, अगर कुछ किया जा सकता है तो प्रकाश के साथ किया जा सकता है। ऐसे ही भगवान कहते हैं अज्ञान के साथ कुछ नहीं किया जा सकता, सिर्फ ज्ञान का दिया जलाया जा सकता है। ज्ञान का दिया जलाओ, अंधेरा गया। जब तक अंधेरे में है और कोई दूसरा उपाय नहीं है। जैसे भज गोविंद भगवान शंकराचार्य ने लिखा, कुरुते गंगा सागर गम, कुरुते गंगा सागर गमनम, कुरुते गंगा सागर गमनम, व्रत पर पालन अथवा दानम, ज्ञान विहीनम सर्वमतेन, मुक्ति भजति ना जन्म सतेन, भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़ मते।
गोविंदम भज मूढ़ मते। भगवान कहते, कुरुते गंगा सागर गमनम व्रत परिपालन अथवा दानम ज्ञान विहीनम सर्वमतेन मुक्ति भजतना जन्मते। आपने कितनी तीर्थ यात्राएँ कितनी हैं, कितने व्रत उपवास किए हैं, कितना दान पुण्य किया है, भगवान कहते सब व्यर्थ है। ज्ञान विहीनम सर्वमतेन, सभी संत, सभी गुरुजन, सभी ज्ञानी एकमत होके कहते हैं, ज्ञान विहीनम सर्वमतेन मुक्ति भजतना जन्म सतेन। एक नहीं सौ जन्म भी ले लो, बिना ज्ञान के मुक्ति नहीं मिलेगी, दुखों से छुटकारा नहीं मिलेगा, आवागमन से मुक्त नहीं होगे। ज्ञान विहीनम सर्वमते, बिना ज्ञान के मुक्ति नहीं मिलती है, मोक्ष नहीं मिलता है, दुख से छुटकारा नहीं मिलता है, जीवन मुक्ति की अवस्था नहीं आती है बिना ज्ञान के। तुम कहोगे ज्ञान की जगह कुछ और कर ले, दान कर लें, पुण्य कर लें, व्रत कर लें, तीर्थ कर लें, वो ऐसे ही है कि अंधेरे को हटाने के लिए आप व्रत कर लो, उपवास रखो, अंधेरा जाएगा। आप अंधेरे को हटाने के लिए तीर्थ यात्रा करो, अंधेरा जाएगा। आप अंधेरे को हटाने के लिए दान करो तो अंधेरा जाएगा। न दान करने से अंधेरा जाता है, न व्रत उपवास रखने से अंधेरा जाता है, न कोई तीर्थ यात्रा करने से अंधेरा जाता है। अंधेरा है प्रकाश का अभाव, दिया जलाया अंधेरा गया, कुछ और करने की जरूरत नहीं, सिर्फ दिया जलाओ अंधेरा गया। क्योंकि अंधेरा है प्रकाश का अभाव। ऐसे ही अज्ञान के लिए कुछ और नहीं करना पड़ेगा, अज्ञान के लिए कुछ नहीं करना पड़ता, सिर्फ ज्ञान का दिया जले, ज्ञान का दिया जले। सूर्य, भगवान ने इसलिए सूर्य से उपमा दी है कि सूर्य के सदृश, सूर्य के आने पर जैसे अंधकार चला जाता है, ऐसे ही आत्मज्ञान से के प्रकाश से अज्ञान चला जाता है, आत्मज्ञान के प्रकाश से अज्ञान चला जाता है। तो भगवान यहाँ कह रहे हैं कि सिर्फ आत्मज्ञान का दिया जले। एक यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहा था वेदांत दर्शन, आत्मज्ञान, सेल्फ नॉलेज। अब आजकल यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है। एक दिन उसको किसी ने कहा कि जो तुम पढ़ा रहे हो ये आत्मज्ञान की बात, ये वेदांत दर्शन तुम तो पढ़ा रहे हो, तुम किताबों में जो पढ़ा है वो सुना रहे हो, तोता रटंत है, बोरोड नॉलेज है, कहीं से सुना है वो सुना दिया, कहीं पढ़ा है और पढ़ा दिया। लेकिन एक व्यक्ति ऐसा है जिसके जीवन में ये आत्मज्ञान प्रकट है। ये आत्मज्ञान एक साधु ऐसा है, एक फकीर है, एक साधु है जिसके जीवन में ये आत्मज्ञान प्रकट है।
और जाके उससे मिलो। उसके पास बैठ के तुम्हें सुगंधी महसूस होगी। उसके पास बैठ के तुम्हें परमात्मा का संगीत सुनाई पड़ेगा। उसके चाल ढाल व्यवहार में एक अलग आवा है, एक अलग आकर्षण है। ये यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर उस साधु के पास गया। संयोग की बात, वो साधु एक पहाड़ की चोटी पर रहता था। जब वहाँ पहुँचा तो बहुत सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ गया तो बहुत थका हुआ था। और जब वहाँ पहुँचा वो साधु की कुटिया के पास, तो देखा वो साधु बड़ा, उसकी वेशभूषा बड़ी सामान्य सी, उसका रहन सहन, पहनावा, वेशभूषा, व्यवहार बड़ा सामान्य सा, कोई आडंबर नहीं, कोई दिखावा नहीं। उसको लगा इतना साधारण सरल आदमी और आत्मज्ञानी, क्योंकि आजकल तो लोग तरह तरह के बनावट करते हैं, आडंबर करते हैं, कपड़ों का आडंबर, व्यवहार में आडंबर, वाणी में आडंबर, दूसरों को प्रभावित प्रभावित करने के लिए जैसे एक्टिंग करते हैं, जो किसी फ़िल्म में एक्टिंग करते हैं, किसी रामलीला में एक्टिंग करते हैं, ऐसे ही बहुत बार साधुता का भी एक्टिंग करते हैं। साधुता जीवन में होती नहीं है, इसलिए उन्हें आकर्ष आकर्षण बनाने के लिए एक्टिंग करने पड़ती है, आडंबर करना पड़ता है दिखाने के लिए। कभी कभी आप देखो किसी रामलीला में, किसी फ़िल्म में जो एक्टिंग करने वाले साधु हैं वो बड़े अच्छे, बड़े बड़े ज्ञानी लगते हैं, लेकिन वो साधु नहीं है, वो एक्टिंग करने वाले। साधु को देखा तो बड़ा सामान सी उसकी दिनचर्या, सामान सी उसकी वेशभूषा, इसको लगा यह साधु हमें बता आत्मज्ञान की बात क्या बताएगा, ये तो इतना सामान्य सा, ये आत्मज्ञान हमें क्या बताएगा। तो साधु के पास वो गया और साधु के पास जाके प्रश्नों की घड़ी छड़ी लग, घड़ी लगा दी। पूछ बैठा, बताओ परमात्मा को कैसे जाना, क्या है परमात्मा, कैसे जाना उस परमात्मा को, क्या है उपाय इस परमात्मा को जाना, क्या है विधि, क्या है साधना। एक प्रश्नों की झड़ी लगा दी उसने, क्या है परमात्मा, कैसे पाया परमात्मा, क्या है विधि, क्या है साधना। साधु मुस्कराया। साधु ने कहा, ऐसी जल्दबाजी क्या है उस परमात्मा को जाने की? अरे तुम इतने थके हुए हो, सो ऊपर से नीचे तक, सिर से पैर तक पसीने से लसपस्त हो, थके हुए हो, तो ऐसी जल्दबाजी क्या है परमात्मा को जानने की? जरा थोड़ा रुको, विश्राम करो, मैं आपके लिए चाय बना के ला रहा हूँ, और हो सकता है चाय पीते पीते तुम्हें तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर भी मिल जाए।
उसे लगा साधु के पास कहीं कुछ है नहीं। अब आ तो गया ही था इतनी दूर, उतरना भी इतना सरल नहीं था, थका हुआ भी था, बैठ गया। साधु उसके लिए चाय बना के ले आया और जब साधु चाय बना के ले आया तो उसको एक प्लेट दी, प्लेट में कप था और साधु केटली से कप में चाय डालने लगा। कप भर गया पूरा, लेकिन साधु चाय डालता जा रहा। कप से निकल के चाय प्लेट में गिरने लगी और साधु डालता जा रहा। अब प्लेट भी लगभग भर गई, कप भी भर गया, प्लेट भी भर गई और साधु डालता जा रहा। वो साधु की तरफ देख के गुस्से में बोला, तुम्हें दिखता नहीं है? ये प्रोफेसर साधु की तरफ देख के गुस्से में बोला, तुम्हें दिखता नहीं है? <clears throat> सामान्यतः इतना कप में चाय डाली जाती कि थोड़ा खाली रहे जो पीने की सुविधा हो। तुमने कप भी भर दिया और कप से निकल के प्लेट में गिरी, प्लेट भी भर गई, तुम डालते जा रहे, तुम्हें दिखता नहीं है। वो साधु मुस्कराया, वो साधु मुस्कराया, कहा मुझे तो बहुत पहले दिख गया था, मुझे तो बहुत पहले दिख गया था, लेकिन तुम्हें नहीं दिखा। जैसे तुम्हें ये कप और प्लेट दिख गई कि इसमें कुछ और डालने की जगह नहीं है, कुछ और डालेंगे तो बिखर जाएगा, जगह बिल्कुल नहीं है, पूरा भरा हुआ है। ऐसे ही तुम्हारे जो प्रश्नों का प्रश्न था कि परमात्मा को कैसे पाया, क्या है विधि, क्या है साधना, तो कुछ और नहीं है। तुम शास्त्रों से भरे हुए हो, शब्दों से भरे हुए हो, सिद्धांतों से भरे हुए हो, और एक ही साधना है कि अब खाली कर लो, अपने को तुम खाली कर लो, शब्दों से खाली कर लो, इन शास्त्रों से खाली कर लो, इन सिद्धांतों से खाली कर लो, सिर्फ खाली करो, परमात्मा तो भरा हुआ है। तुम परमात्मा से भरे हुए हो, तुम परमात्मा से भरे हुए हो, लेकिन तुमने परमात्मा के ऊपर ये तमाम ढेर लगा रखे शास्त्रों के, शब्दों के, सिद्धांतों के, और परमात्मा को दबा रखा है। ये हटाओ, परमात्मा तो प्रकट है, परमात्मा तो प्रकट है। कमरा अगर खाली हो और कमरे को तुम पूरी तरह से सामान से भर दो और फिर पूछो आकाश कहाँ है, आकाश था इसीलिए तो कमरों में तुम भर सके, और सारा सामान बाहर निकाल दो तो आकाश आकाश है। ऐसे ही हमारे अंदर चेतना है, चेतना को हमने बाहर के वस्तुओं से, व्यक्तियों से, सिद्धांतों से, शास्त्रों से, शब्दों से भर रखा है। खाली हो बस, इसलिए एक ही मात्र साधना का अर्थ है खाली करो। इसलिए पातंजलि योग दर्शन में कहते हैं योगा चित्त वृत्ति निरोधा। पातंजलि योग दर्शन में क्या क्या योग का अर्थ क्या है, समाधि क्या है, ध्यान क्या है, चित्त वृत्ति निरोध, चित्त की वृत्तियों का निरोध, चित्त की वृत्तियों में निरोध।
परमात्मा शब्दों में नहीं है, परमात्मा विचारों में नहीं है, शास्त्रों में नहीं है। दो शास्त्रों के बीच में, किताबों के बीच में, दो लाइन के बीच में जो खाली जगह वहाँ परमात्मा है। दो विचारों के बीच में जो रिक्त है, शून्य है। दो विचारों के बीच में जो शून्य है, silence between two thought, gap between two thought, दो विचारों के बीच में जो अंतराल है, शून्य है, मौन है, वो परमात्मा है। तो कुछ नहीं करना होता। साधु ने कहा परमात्मा को जानने के लिए कुछ नहीं करना है, आत्मज्ञान के लिए कुछ नहीं करना है, सिर्फ खाली कर लो अपने को, खाली कर लो, रिक्त हो जाओ, शून्य हो जाओ। इसलिए बुद्ध ने उसे शून्य कहा। बुद्ध ने कहा शून्य हो जाओ, और शून्य ही शून्य का साक्षात्कार ब्रह्म का साक्षात्कार है। शून्य की अनुभूति ब्रह्म की अनुभूति है। और हमारे शास्त्र भी क्या कहते हैं, हमारे वेदों में भी कहते हैं नेति नेति, ना इति ना इति, ये भी नहीं ये भी नहीं, एक एक करके परतें हटाते जाओ, इन विचारों की परतें हटाते जाओ, ये भी नहीं ये भी नहीं ये भी नहीं, विचारों की परतें हटाते जाओ, अंत में क्या मिलेगा? सारे विचार हट गए तो क्या रहा? जो सारे विचार हट गए तो जहाँ पे विचार मुक्त हुए, साइलेंस रह गई, मौन, मन मौन हो गया, निर्विचार हो गया। और जो निर्विचार अवस्था है वही आत्म साक्षात्कार की। अब खाली निर्विचार नहीं हुए, वहाँ चेतन भी है, वहाँ चेतन निर्विचार तो हम डीप स्लीप में भी होते हैं, मूर्छा में भी निर्विचार हो जाते हैं, गहरी नींद में भी निर्विचार हो जाते हैं। सुसुप्ति में और समाधि में यही अंतर है कि सुसुप्ति में, गहरी नींद में भी हम निर्विचार होते हैं, लेकिन मूर्छा होती है, बेहोशी होती है। और समाधि में हम निर्विचार होते हैं, लेकिन पूरी तरह से होश में, चेतन, पूरा होश है, पूरी चेतना है। तो भगवान कहते हैं जो जिनके अंदर वो सूर्य, सूर्य की रोशनी आ गई, अंधेरा गया, आत्म चेतना का दिया जला, आत्म सूर्य चेतना का सूर्य निकला, तो अंध अज्ञान का अंधेरा गया। तो आत्म चेतना का दिया सिर्फ कभी कभी देखो ना, वो गीता के अगले अध्याय में आएगा कि जैसे, और पिछले भी था स्थित प्रज्ञ, जैसे कहा था स्थित प्रज्ञ। स्थित प्रज्ञ का अर्थ है कि जिसकी चेतना का ज्योति ठहर गई, अगर दिया ऐसी जगह रखा है जहाँ हवाओं के थपेड़े लग रहे हैं तो प्रकाश महसूस नहीं होता है। और ऐसी जगह रख दो जहाँ हवाएँ नहीं हैं, जहाँ हवाएँ नहीं हैं ऐसी जगह रख दो तो दिया की ज्योति ठहर जाती है। और जब दिया की ज्योति ठहर जाती है उसी को कहा प्रज्ञा स्थिर हो गई। जब अंदर चेतना ठहर जाए, चेतना की ज्योति ठहर जाए, उसी को कहा स्थित प्रज्ञ। और जब वो चेतना की ठहर जाती है, चेतना चेतना के प्रकाश, आत्मा का प्रकाश, वो सूर्य के प्रकाश की तरह अज्ञान का अंधेरा चला जाता। शरीर मन बुद्धि के साथ तादाद में टूट जाता। शरीर मन मन बुद्धि के साथ तादाद में टूट जाता है। तो भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति जो तत्व ज्ञान से अपनों को जान पाता है। तत्व से जानने का अर्थ है कि आत्म अनुभूति, अपनी स्वयं की चेतना में ठहराव, अंतर्मुखी हो जाना। और भगवान कहते हैं ऐसा जिसका अज्ञान परमात्मा के तत्व ज्ञान द्वारा नष्ट हो गया है, सूर्य के सदृश उसको पर, परमात्मा का ज्ञान मिला है, परमात्मा के ज्ञान से उसका जो अज्ञान था, अंधकार था, वो नष्ट हो गया। अज्ञान रूपी अंधकार को, अज्ञान रूपी अंधकार को नष्ट करने के लिए चेतना रूपी सूर्य के प्रकाश को ठहराना पड़ेगा, उस ज्योति को ठहराना पड़ेगा, चेतना में ठहरना पड़ेगा। और चेतना में ठहरने का एक ही अर्थ है कि विचारों के धक्के लगना बंद हो जाए, निर्विचार अवस्था आ जाए, तो विचारों से बाहर आ जाए। कोशिश करो विचारों को हटा के निर्विचार में ठहरने का। साधना का एक ही अर्थ है निर्विचार में ठहरो। योगा चित्त वृत्ति निरोध, चित्त की वृत्तियों का निरोध, निर्विचार में ठहरना, मन का मौन हो जाना। और जब मन मौन हुआ, निर्विचार हुआ, तो क्या रहा? वह चेतना, मात्र चेतना और कुछ नहीं, मात्र होश रहेगा, चेतना रहेगी। और वही चेतना के प्रकाश में शरीर मन बुद्धि का तादाद में टूटेगा। आज हम यहीं विराम कहते हैं, करते हैं। मेरा सभी को प्रणाम। हरिओम।